Hello friends, welcome to Gulyani classes. आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे disadvantages of debenture. Let's start. सबसे पहली डिसएडवांटेजेस आती है from company point of view से। कंपनी पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या डिसएडवांटेजेस है? Number one, a fix charge. देखिए, कंपनी को जो है एक फिक्स चार्ज पे करना पड़ता है in the form of interest, क्योंकि debenture पर इंटरेस्ट आपको हर हाल में देना है, चाहे कंपनी को प्रॉफिट्स हो या प्रॉफिट्स ना हो। यानी कि जिस ईयर्स में कंपनी को लॉस होता है उस ईयर भी आपको debenture पर इंटरेस्ट हर हाल में पे करना है। तो खासकर उन कंपनियों के लिए जिनका बिजनेस साइकिल डाउन चल रहा है, यानी कि उनका बिजनेस अभी अच्छा वर्क नहीं कर रहा है, क्योंकि बिजनेस साइकिल में अप एंड डाउन आते रहते हैं। तो जिन ईयर्स में बिजनेस साइकिल डाउन चल रहा हो उन ईयर्स में इंटरेस्ट पे करना debenture पर बहुत मुश्किल हो जाता है ऐसी कंपनियों के लिए। तो debenture उन कंपनियों के लिए सूटेबल नहीं है जिनकी इनकम में बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स आते हैं, उन्हें debenture इशू नहीं करना चाहिए। इसके अलावा debenture को रिडीम करने के लिए कंपनी को क्या करना होता है, उन्हें आउट ऑफ प्रॉफिट रिडीम करने होते हैं, जिसके लिए उन्हें हर साल प्रॉफिट का एक पार्ट अलग से रखना पड़ता है debentures को रिडीम करने के लिए, या फिर उनको जो debenture को रिडीम करने के लिए at the time of redemption नई सिक्योरिटी इशू करनी होती है इसी पर्पज़ के लिए, जिस फंड से वो जो है इन debentures को रिडीम कर सकते हैं। तो ये फिक्स चार्ज करता है कंपनी के प्रॉफिट्स पर एज वेल एज कंपनी की असेट्स पर। सेकंड जो आती है disadvantage, need to offer security. देखिए, debentures को इशू करने के लिए जनरली कंपनी को क्या करना होता है, अपनी सिक्योरिटी ऑफर करनी पड़ती है, मॉर्गेज करनी पड़ती है। इसका इम्पैक्ट यह आता है कि अगर कंपनी जो है अपनी सिक्योरिटीज मॉर्गेज कर देती है अगेंस्ट the debentures, तो उसे अगर फ्यूचर में और फंड्स की नीड हो तो उस फंड्स को रेज करने के लिए वो अपनी असेट्स को मॉर्गेज नहीं कर सकती, क्योंकि वो ऑलरेडी मॉर्गेज है अगेंस्ट the debentures. इसके अलावा ये भी होता है क्योंकि आपके पास जो सिक्योरिटी है अगर आपने ऑलरेडी मॉर्गेज कर रखी है और आपके पास सिक्योरिटी अवेलेबल ही नहीं है debentures को ऑफर करने के लिए, तो उस केस में भी जो है आप नए debentures जो है इशू नहीं कर सकते। हालांकि debentures अनसिक्योर्ड भी होते हैं, लेकिन जो अनसिक्योर्ड debentures होते हैं उसमें जो इन्वेस्टर का इंटरेस्ट है वो रेयरली होता है। तो जनरली जो debentures होते हैं वो सिक्योर होते हैं, यानी कि चार्ज ऑन असेट्स होते हैं। थर्ड जो डिसएडवांटेज आती है that is high stamp duty. ये कंपनी के लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। जब कंपनी जो है debenture को इशू करके फंड रेज करती है तो उन्हें High Stamp Duty पे करनी पड़ती है इन debentures पर। तो ये एक नेगेटिव इंपैक्ट है, क्योंकि जो नेट फंड्स अवेलेबल होते हैं कंपनी को वो काफ़ी कम हो जाते हैं इस High Stamp Duty की वजह से। नेक्स्ट जो डिसएडवांटेज आती है that is loss of creditworthiness. अगर मान लीजिए कंपनी जो है वो लार्ज क्वांटिटी में जो है debenture इशू कर देती है तो उससे कंपनी की जो डेप्टनेस है वो बढ़ जाती है। तो ऐसी कंपनी में या तो नए debenture इशू करना वो भी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि ऑलरेडी जो ऑलरेडी इतने ज़्यादा debenture इशू कर चुकी है, जो ऑलरेडी डेट में है, उस कंपनी में जो है कोई भी इन्वेस्टर नया debenture परचेज करना या लोन प्रोवाइड करना पसंद नहीं करेगा। तो इनकी कंपनी को जो फ्यूचर में फंड रेज करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो एक तरीके से कह सकते हैं एक नुकसान है कंपनी के लिए, क्योंकि जो उसकी क्रेडिट वर्थीनेस है वो काफ़ी हद तक लॉस हो जाती है। अब कुछ डिसएडवांटेज डिस्कस करते हैं इन्वेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू से। इन्वेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या डिसएडवांटेजेस हैं? Number one, no say in management of the company. देखिए, क्योंकि जो debenture होल्डर होते हैं वो कंपनी के लिए एक लेंडर्स होते हैं, क्रेडिटर्स होते हैं, तो उनके पास ये राइट नहीं होता कि वो कंपनी की जो मैनेजमेंट की जो मीटिंग होती है, यानी कि जो जनरल बॉडी मीटिंग होती है उसमें पार्टिसिपेट कर सकें, या वोटिंग राइट्स उनके पास बिल्कुल नहीं होता। वो कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स या ऑडिटर अपॉइंट करने में कोई हेल्प नहीं कर सकते, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। यानी कि जो debenture होल्डर है वो कंपनी के मैनेजमेंट में ना तो डायरेक्टली ना ही इनडायरेक्टली किसी भी तरीके से पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। सेकंड जो डिसएडवांटेज आती है Risk. हालांकि जो debentures हैं वो लेस रिस्की समझे जाते हैं, लेकिन फिर भी बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत सी कंपनियां जो है इन debenture होल्डर का जो प्रिंसिपल अमाउंट है, जो इंटरेस्ट अमाउंट है, वो उन्हें पे करने में डिफ़ॉल्ट रहती हैं, तो Risk तो यहाँ रहता है। तो ऐसे केस में debenture होल्डर के पास क्या ऑप्शन रह जाता है? तो debenture होल्डर के पास ये ऑप्शन होता है कि वो कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाए, यानी कि कोर्ट में जाए। लेकिन वो भी इतना ईजी नहीं है हर एक इंडिविजुअल debenture होल्डर के लिए कि वो आसानी से कोर्ट में केस फाइल कर सके। और ये भी ज़रूरी नहीं है कि अगर मान लीजिए कोर्ट जो है वो कंपनी के एसेट्स लिक्विडेट भी कर दे debenture होल्डर को अमाउंट पे करने के लिए, तो लिक्विडेशन की डेट पर जो कंपनी की जो असेट्स हैं ये ज़रूरी नहीं कि वो वैल्यूएबल हो, यानी कि उससे इतना अमाउंट रियलाइज हो सके जिससे कि debenture का जो प्रिंसिपल है और इंटरेस्ट है वो पे हो सके। जो थर्ड डिसएडवांटेज आती है that is taxability of interest. देखिए, debenture होल्डर को जो इंटरेस्ट मिलता है उसके debenture पर इन्वेस्ट करने पर, वो इंटरेस्ट जो है उसके हैंड में टैक्सेबल है, यानी कि जो इंटरेस्ट उसके हाथ में आता है उसको उसको अपनी जो इनकम की स्लैब है उसके अकॉर्डिंग जो है टैक्स पे करना होता है। नेक्स्ट जो डिसएडवांटेज आती है, no claim on surplus of assets. जैसे मैंने पहले डिस्कस किया, क्योंकि जो debenture होल्डर है वो कंपनी के लिए सिर्फ एक क्रेडिटर है, तो मान लीजिए कल कंपनी लिक्विडेट होती है और उनका जो पैसा है, जो भी उनका प्रिंसिपल अमाउंट है, वो पूरा का पूरा पे कर दिया जाता है, लेकिन उसको पे करने के बाद भी कंपनी के पास सफिशिएंट अमाउंट रह जाता है, तो जो भी सरप्लस अमाउंट रह जाता है वो सारा का सारा इक्विटी शेयर होल्डर को बिलोंग करता है। उसमें से कोई भी पार्ट जो debenture होल्डर है उस पर क्लेम नहीं कर सकता। नेक्स्ट जो डिसएडवांटेज आती है that is fluctuation in the value. Generally जो debentures होते हैं वो लिस्टेड होते हैं स्टॉक एक्सचेंज पर और इनके जो प्राइसेस हैं वो डेली बेसिस पे चेंज होते हैं। debenture की जो प्राइस होती है और जो इंटरेस्ट रेट होती है उसमें वाइस वर्सा रिलेशन होता है, इनकी इन्वर्स रिलेशन होता है।
इन केस अगर इंटरेस्ट रेट मार्केट में बढ़ती है तो उससे जो debentures की प्राइसेस हैं वो डाउन होती हैं। तो अगर मान लीजिए जो debenture होल्डर है वो रिडेम्पशन पीरियड से पहले अपने debenture को लिक्विडेट करना चाहता है, यानी कि उसको सोल्ड आउट करके अपना पैसा वसूल करना चाहता है, तो जो भी मार्केट में प्राइस चल रहा है debenture का उसे उसी प्राइस पर बेचना होगा। तो हो सकता है कि जो debenture उसने बाय किया था उसकी जो वैल्यू थी वो थाउजेंड रुपीज़ थी एक debenture की, और मार्केट में जो प्राइस चल रहा है वो चल रहा है नाइन हंड्रेड फिफ्टी, तो उसे पर debenture जो है फिफ्टी रुपी का लॉस बियर करना पड़ सकता है अगर वो रिडेम्पशन पीरियड से पहले अपने debenture को रिडीम करता है। तो ये कुछ एक डिसएडवांटेजेस थी कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से एज वेल एज इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से। दोस्तों, इस सब्सक्रिप्शन बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपने हमारा प्रीवियस वीडियो लेक्चर नहीं देखा है तो इस लिंक को क्लिक करके आप हमारा प्रीवियस वीडियो लेक्चर देख सकते हैं। साथ ही आप हमारे प्लेलिस्ट लिंक को क्लिक करके अब तक के हमारे सारे वीडियो लेक्चर देख सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो लेक्चर के साथ बहुत जल्दी। Thank you.